Radhe Radhe Dosto, कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण का जन्म भाद्रपद कृष्ण पक्ष की अष्टमी को हुआ था। उनके जन्म के समय आधी रात थी, चंद्रमा उदय हो रहा था। उस समय रोहिणी नक्षत्र भी था। इस दिन को प्रतिवर्ष कृष्ण जन्मोत्सव के रूप में मनाया जाता है। इस साल की जन्माष्टमी पर उलझन यह है कि लोग 23 या 24 अगस्त किस दिन जन्माष्टमी मनाएं। पंचांग के अनुसार अष्टमी तिथि 23 अगस्त को सुबह आठ बजकर नौ बजे से 24 अगस्त की सुबह आठ बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगी, जबकि रोहिणी नक्षत्र जिसमें भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था 24 अगस्त को सुबह तीन बजकर अड़तालीस मिनट से शुरू होगा और 25 अगस्त की सुबह चार बजकर सत्तर मिनट पर उतरेगा। इस बार अष्टमी तिथि और रोहिणी नक्षत्र दोनों ही अलग-अलग दिन हैं। इस वजह से जन्माष्टमी भी दो अलग-अलग दिन मनाई जा रही है। मान्यताओं के अनुसार मथुरा वृंदावन में जिस दिन जन्माष्टमी का पर्व मनाया जाता है, उसी दिन यह पर्व पूरे देश भर में मनाया जाता है। ब्रज में इस वर्ष 23 एवं 24 अगस्त दोनों ही दिन कृष्ण जन्माष्टमी मनाई जाएगी, जबकि कृष्ण जन्मभूमि द्वारकाधीश एवं वृंदावन के रंगजी मंदिर सहित प्रमुख मंदिरों में जन्मोत्सव 24 अगस्त को मनाया जाएगा। इसी हिसाब से हम सभी को 24 अगस्त को ही जन्माष्टमी मनानी चाहिए। अगर आप भी दोनों ही दिन 23 और 24 अगस्त को जन्माष्टमी मनाना चाहते हैं तो मना सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें कि जन्माष्टमी के व्रत का पारण आप 25 अगस्त की सुबह पाँच बजकर चौवन मिनट के बाद ही करें। भगवान श्री कृष्ण के जो भक्त 24 अगस्त को व्रत रख रहे हैं वह भी व्रत शुभ मुहूर्त में ही खोलें। व्रत खोलने का शुभ मुहूर्त उनके लिए भी 25 अगस्त की सुबह पाँच बजकर चौवन मिनट के बाद ही है। जन्माष्टमी पूजा का शुभ मुहूर्त है 24 अगस्त की रात को बारह बजकर एक मिनट से 24 अगस्त की रात बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक। पूजा के शुभ मुहूर्त की कुल अवधि है 44 मिनट की। उम्मीद है अब आपको जन्माष्टमी पर्व को लेकर कोई दुविधा नहीं होगी। Please like, share and subscribe. Thanks for watching. Radhe Radhe.